नमस्कार। कहते हैं कि फादर के साथ में बॉन्डिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। फादर एक दोस्त की तरह होना चाहिए। फादर से हर बात शेयर करनी चाहिए, पिताजी से हर बात शेयर करनी चाहिए, हर बात का उनको मालूम होना चाहिए। हंसी मजाक होनी चाहिए, आपकी नॉर्मल बातचीत होनी चाहिए। लेकिन आपको पता है, आपकी बातचीत होती है, आप एक अपने फादर से दोस्ताना व्यवहार करते हो, अपने फादर से आप हर चीज हर बात बताते हो, लेकिन साथ में ये बातें भी आप जरूर याद रखना, कुछ बातों ही बातों में ऐसी बातें अपने पिताजी से न कर ले कि उनको अंदर ही अंदर उनको हर्ट है हो और वो आपसे कह ना पाया पाए। वो कुछ बातें ऐसी क्या हैं जो आप अपने फादर को हर्ट कर सकते हो बातों ही बातों में, सबके सामने। आपका व्यवहार अपने पिताजी से कितना ही अच्छा क्यों ना हो, लेकिन अगर ये वर्ड, ये शब्द, ये कुछ बातें अपने पिताजी से अगर आप बोलोगे, लेकिन वो अंदर ही अंदर अपने आप को चोट करते रहेंगे, अपने आप को दुखी होते रहेंगे आपकी इन बातों के कारण। तो आखिर वो बातें क्या हैं जो बातों ही बातों में अपने पिताजी को आपको नहीं कहनी चाहिए? रेस्पेक्ट है, वो आपके फादर हैं, उनका रेस्पेक्ट होना चाहिए, वो रेस्पेक्ट उनका बना रहना चाहिए। सबसे पहले तो जैसे कि अगर आप कहीं बैठे हो अपने पिताजी के साथ में और दूसरे भी कहीं बैठे हैं, तो बात बात में पापा को यह ना कह दें कि पापा ये आपका जमाना नहीं है। पापा को पता है कि मेरा जमाना नहीं है, उस जमाने में अलग बात होती थी और इस जमाने में अलग बात होती है। उनको सब कुछ पता है, वो अनुभवी हैं, उनको यह कहने की जरूरत नहीं है कि पापा आपका यह जमाना नहीं है, आपको कुछ पता नहीं है। उनको सब कुछ पता होता है, लेकिन आप उनकी बातों ही बातों में इंसल्ट कर देते हो, सबके सामने उनकी इंसल्ट होती है। यह बात कहकर कि पापा ये तो आपका जमाना नहीं है। ठीक है, हो सकता है उनको किसी बात की नॉलेज ना हो, हो सकता है कि किसी टॉपिक पे उनको उसकी जानकारी ना हो, लेकिन आप उनको यह कहकर उनका अपमान ना करें। आप और अदर वैसे वे भी कह सकते हो, लेकिन सबके सामने अगर यह कहना कि पापा आपका जमाना नहीं है तो हमारा जमाना है, तो उनको भी तो पता है, वो भी तो हजारों जमाने उन्होंने देखे हैं। अगर सबके सामने ये बातें करोगे ना, तो वो हो सकता है कि वो आपको उस वक्त कुछ ना कहे, लेकिन अंदर मन ही मन अपने आप को चोटिल करेगी। तो कभी सबके सामने पापा को यह ना कहेगा पापा ये तो आपका जमाना नहीं है। सेकंड, पिता को कोसने से बचें। बहुत से जने क्या करते हैं, अपने दोस्तों के साथ बैठे रहते हैं और अपने पिता की बुराइयां करते हैं, कहते हैं मेरे फादर ने ऐसा कर दिया, मेरा फादर ऐसा नहीं करते तो आज मैं वह होते, और बार बार दोस्तों के सामने अपने पिता को कोसते रहते हैं।
सबके सामने, बहुत से लोग तो रिश्तेदारों के सामने अपने पिता को कोसते हैं। कभी ऐसा मत करना। कोई भी बाप अपने बेटे के लिए गलत नहीं चाहेगा, कोई भी बाप नहीं चाहेगा कि मेरा बेटा बुलंदियों को न छुए, वो चाहेगा कि मेरा बेटा सफलता की सफलता की राह पर चढ़े। हो सकता है कि आपके लिए कुछ करने में उनसे छोटी मोटी गलती हो गई हो, लेकिन फिर भी आप अपने पिता को कोसना मत। जब आप सबके सामने या आप अपने पिता के पीठ पीछे जब आप अपने पिता को कोसोगे ना, जब ये बात उनको पता चलेगी तो वो कितना हर्ट होंगे। ऐसी बात कभी ना करे, ना दोस्तों के सामने करे, ना रिश्तेदार के सामने करे और ना किसी के भी सामने करे। अपने पिता को कभी ना कोसे, अपने पिता की क्रिटिसाइज कभी ना करे, अपनी पिता की आलोचना कभी मत करे। आपके पिताजी कभी भी आपको असफल होना नहीं देखना चाहते, वो चाहते हैं कि आप हमेशा आगे बढ़ो। तो आप अपने पिता को क्यों कोसते हो? हो सकता है कि उनसे कोई गलती हो जाती है, हर इंसान से होती है, लेकिन अगर आप बार बार अपने पिताजी को कोसोगे ना तो ये आपके लिए अच्छा नहीं होगा, उनके लिए तो नहीं होगा लेकिन आपके लिए भी अच्छा नहीं होगा। थर्ड, बार बार अपने पिता को ये याद ना दिला कि आप बुढ़े हो गए हो। कभी कभी होता है छोटी छोटी बातों में या कुछ छोटे छोटे आप सब जने बैठे और पिता से कुछ भी नॉर्मल ऐसी चीज, अरे यार पापा आपको पता नहीं चलता है, आप बुढ़े हो गए, अब ये काम आपसे नहीं हो सकता, अब ये नहीं हो सकता, आपको इतनी समझ नहीं है। अरे यार उनकी उम्र हो चुकी है, लेकिन हो सकता है कि उनका शरीर काम ना करे, वाकई में वो बुढ़े हो गए, लेकिन बार बार ये ताना देना कि आप बुढ़े हो चुके हो, आप बुढ़े हो चुके हो, आपसे ये नहीं होता है, आपसे वो नहीं होता है, और सबके सामने, परिवार के सामने बार बार यह कर अपने पिता को टॉर्चर ना करें। आप उनको बार बार बुढ़े रहने की अगर बात कहोगे तो ठीक है, वो बुढ़े हो तो आप भी बुढ़े होंगे, ये तो सत्य सनातन है। आप कौन से हर समय जवान रहोगे? आपको भी एक दिन बुढ़ा होना पड़ेगा और एक दिन आपको भी आपकी औलाद ऐसे ही ताने मारेगी कि आप भी बुढ़े हो चुके हो, आप भी ये हो चुके हो। जब आप अपने बच्चे के सामने आप अपने पिता को बुढ़ा होना कहोगे तो वही बच्चा आपसे सीखेगा और आगे चल के आपको कहेगा। जब आपका बच्चा बड़ा हो जाएगा तो वही आपको कहेगा, आप भी पिताजी बुढ़े हो चुके हो, आपको बार बार ये कार्य करते हो, आपको पता नहीं चलता है। तो ऐसे ताने अपने पिता को मत देना। आप दे रहे हो तो आपका बच्चा सीखेगा और वही ताने आपको देगा। तो ये तीन बातें आप अपने पिता से साथ में कितनी अच्छी बॉन्डिंग ना क्यों ना हो, ये तीन बातें अपने पिताजी को कभी मत कहना। वो अंदर ही अंदर हर्ट होंगे, दुखी होंगे, आपको कुछ कह नहीं पाएंगे। कभी उनको ऐसे मत कहना कि आपका जमाना नहीं है। सबके सामने या पीठ पीछे भी अपने पिताजी को कभी मत कोसना और बार बार आप अपने पिताजी को ये याद मत दिलाना कि आप बुढ़े हो चुके हो। ये बातें अगर आप करोगे ना तो आपके पिताजी बहुत ही हर्ट होंगे, अंदर ही अंदर दुखी होंगे आपके बारे में सोच करके मेरा कैसा बेटा है जो मुझे हर वक्त टॉर्चर कर सकता है, करता रहता है। तो ऐसी बातें अपने पिता से कभी ना कहें।